जनों का इंट्रोरक्शन कल हमने स्टार्ट किया, जनों का है क्या? एक तरह की साइन्स है, इस साइन्स है क्या होगा? हमारे अपना प्रोग्रेस होगा, यह किस तरह का प्रोग्रेस है? ही, mental progress है, और जो लोग जनोंगा नहीं करते हैं, क्या उनका progress होगा, हाँ, उनका भी होगा, लेकिन उनको बहुत-बहुत-बहुत जन्म लग जाएंगे, वही progress हमारी जल्दी हो जाएगी, कुछी सालों में हो जाएगा, जनोंगा हमको सिखाता है, इसिखाता है the structures of various parts of the mind and their functions, यह ऐसा ही है, जैसे आपको computer के अलग-अलग parts का मतलब मालूं पढ़ जाए, अलग-अलग drives का मतलब मालूं पढ़ जाए, अलग-अलग websites का मतलब मालूं पढ़ जाए, जब मालूं पढ़ जाएगा, उसका use मालूं पढ़ जाएगा, तो we will be able to use your computer more efficiently, similarly अलग-अलग portions of the brain and mind, अगर इनका structure मालूं पढ़ जाए, और उनको कैसे use करते हैं, कैसे operate करते हैं, यह मालूं पढ़ जाए, तो हमारी efficiency brain की बढ़ जाएगी, ठीक है, कल हमने discuss किया, कि हमारे हाँ चार section होते हैं, चार section में section 1 and 2a, एक तरह का है, section 2b, 3 और 4, एक तरह का होता है, इन दोनों के बीच में एक बड़ा सा gap होता है, उसको हम बोलते हैं, no man's land, या gulf, इसको no man's land इसलिए बोलते हैं, because इसमें गुरू या कोई helper, या कोई चामतकारी शक्ति आपको help नहीं कर सकती, तो आप जाकर के, और अगर आप से कोई पूछता है, कि क्या section 2b, 3, 4 होता है, या आप किसी को बताने की कोशिश करते हैं, कि हाँ ऐसा-ऐसा होता है, intuition, meditation, concentration, ये सब चीज ये पॉसिबल है, तो आपको कोई विश्वास नहीं करेगा, और आप इसमें time waste मत करिएगा, किसी को विश्वास कराने में, क्योंकि ये इतना, उसका structure और उसकी functioning इतनी अलग है, कि आप उनको समझाते रह जाएंगे, लोग convinced नहीं होगे, ठीक है, अब इन चार sections में, seven centers distributed है, पहले section में है, I center, E center, S center और M center, second section 2B में है, intuition center, third में है, paramental center, और fourth में है, transcendental center, ठीक है, आज थोड़ा सा हम लोग I, E, S, M, इन centers के बारे में समझेंगे, ये हैं क्या, I center stands for integrity, or intellectual, or introspection, integrity, intellectual, or introspection, introspection मतलब, अपने अंदर जहाग कर देखने की कोशिश करना, इसलिए नहीं क्योंकि पापा बोल रहे हैं, अरे, अपने गिरेबार में जहाग के देख, शरम नहीं आती तेरे को, इसलिए नहीं, या आपने homework नहीं किया, teacher आपको खड़ा करके बोलते, देखो, इसको देखो, और तुमको देखो, ये जहाग नहीं होता, ये तो कोई नहीं कर रहा है, और आप guilt महसूस कर रहे हो, ये जो introduction है, ये क्या है, eye center means rational reflection, consciously and conscientiously done, ये आप rational मतलब समझदारी जैसे आप Khan Academy में maths करते हो, ये आप film देखते हो, फिल्म देखने के बाद आपको कोई बोलता नहीं है, कि ये फिल्म अच्छी थी कि खराब थी, आप consciously और conscientiously ये सोचने की कोशिश करते हो, कि ये फिल्म अच्छी है कि नहीं, effort भी नहीं लगता, system one का काम होता है, कभी कभी system two का भी काम होता है, कुछ बहुत ही अच्छी बि consciously rational introspection, reflection, कि आप बाद में जाकर के बैठके देखें, कि यार, for example, आप यहाँ से जा रहे हैं, दो मेने हो गए, तीन मेने हो गए, और parents पूछते हैं, कि यार, वहाँ जाते हो, सरके पास कुछ फाइदा वैदा होता है, तो इस question पे आप तुरंत हाँ बोलने से पहले, बोले हो, या किसी ने आपको बोल दिया कि अच्छा, आप अपने सारे तीन मेने के अंदर में, जो भी experiences आपके हुए हैं, अच्छे आप बुरे, उसको try करिए, jot down करना, लिख करके लाइए, तो आप उसको rationally सोचेंगे, इसमें अच्छे अच्छे experience क्या थे, खराब क्या था, त इसको बोलते हैं, eye center's activity, इसका definition है, its aim, eye center's aim is knowledge, through a balanced mind as well as a decision arising there from, एक समझदार दिमाग से decision लेना, knowledge लेना उसके बाद decision लेना, जैसे मैंने आपको बोला आ गए, मैंने अरपन को भी बोला आने के लिए, अरपन नहीं आए, तो उन्होंने knowledge, और decision, eye center's से नहीं लिया, कहां से लिया, अलग center's से लिया, अभी जिसकस करेंगे, this center, as we call it, is known in Sanskrit as Iha, उसको संस्रत में क्या बोलते हैं, Iha, और उसका exact मतलब होता है, a will to know, छोटा बच्चा होता है, एक दम छोटा बच्चा है, खोदेरता रहता है हर चीजों को, छोटी-छोटी चीजों को, दो कारण से, एक तो उसके उंगलियों को reflex होती है, reflex मतलब muscles और nerves, यह सब चीज ग्रो करना चाहती है, तो जब उसमें activity रहेगी, तब वो ग्रो करेंगी, तो इस तो उंगलियों को fiddle करने के लिए, और दूसरा, उसको इच्छा है जानने के लिए, इसलिए छोटे बच्चे बहुत question पुछते हैं, क्यूं, कैसे, श्रीज बार पूछते रहता है, ऐसा क्यूं है, ऐसा कैसे होता है, यह क्यूं बोल रहा है, वो क्यूं बोल रहा है, तो यह क्यूं है, it is because of इहा, या तो a will to know, हमारे brain में एक खास center है, जो जानना चाहता है हर चीज को, meaning the conscious and programmed analysis, हर चीज का programmed analysis करता है, undertaken with the view, to acquire exact or integer knowledge of a thing, maths में integer होता है न, integer, 1.1 integer है की नहीं, 1 integer है, 1.1 decimal है, integer मतलब whole, complete, अधूरा नहीं, तो eye center जो काम करता है, it wants to know complete thing, integer knowledge, knowledge of a thing, problem or situation, solely or predominantly by means of unbiased reasoning, reasoning मतलब, तर्क, a is equal to b, b is equal to c, so a is equal to c, यह तर्क है, आपका सारा mathematics reasoning है, आपकी most of the science reasoning है, unbiased reasoning क्या होता है, biased word बहुत बार आएगा, unbiased reasoning होता है, पक्षपात के बिना reasoning, जैसे अगर आप अर्पन को या निशान को पूछें, कि क्या सरकेह जाना अच्छा लगता है, उसी दिए मना कर देंगे, सोचेंगे विचारेंगे नहीं, यह biased reasoning है, biased reasoning मतलब, यार वहाँ जाकरके सर बोर करते हैं, अगर आप उनसे पूछें कि सर क्या पढ़ाते हैं, मुझे नहीं पता, अगर वो उन शब्दों को, इन insights को बताएं, और यह justify करें कि यह तो सब जगा सुनते रहते हैं, तब उसको बोलने के गलत है, तब शायद वो unbiased reasoning हो, लेकिन अगर ऐसे इंकार कर दिया क्यूं, उजे कहीं होर जाना है, कुछ और चीज पसंद है, उसके लिए इसको नकार दें, जैसे शादी के time, लड़की अगर किसी और किसी affair करते हैं, लड़की-लड़की affair में रहते है तो जो लड़का आता है, देखने के लिए उसको मना कर देंगे, क्यों? उसकी शकल ठीक नहीं है, वो लंबा है, वो चोड़ा है, काला है, सफेद, लेकिन अच्छली क्या है? वो biased है, चक्कर क्या है, क्यों नहीं शादी करना चाहती हो? किसी और को पसंद करती है, लेकिन य जादती की, और उसमें आपकी भी थोड़ी बहुत गलती है, चाहे किसी और को पता हो, चाहे ना पता हो, आपके दिमाग को मालूम होगा कि मेरी गलती है, इसी को बोलते है, unbiased reasoning, जबकि e-center में जब पहुँचेंगे आप, तब देखेंगे, वो आपकी गलती को छुपाई से ठीक कर सकते है, तो, unbiased reasoning, this center governs all which in yoga और vedanta falls under the domain of sattva, तीन गुड़ कहे गये हैं, गीता में, बगवान कृष्ट ने तीन गुड़ बताये है, sattva, rajas और tamas, तो उसमें जो सबसे pure गुड़ माना गया है, उसको बुला गया है, sattva गुड़, वो eyes enter की activity है, ठीक है, यहाँ सत्व से सत्य मत समझेगा, truth, सच बुलना चाहिए, ऐसा नहीं है, यहाँ पर सत्व से समझेगा, a kind of light, light क्यों, जब light जलती है, तो हर चीज दिख जाती है, ऐसी है आपके brain में, जब eye center activity करती है, तो आपको मालूम पढ़ना शुरू हो जाता है, आप देखेंगे, जैसे मैं आज कल जुम्बुक लिख रहा हूँ, जब मैं रात को लिखने जाता हूँ, तो जब words लिखता हूँ, और उसको किसी को पढ़ाता हूँ, तो उसमें धेड़ सारी spelling mistakes होती है, grammar mistakes होती है, और अगर mistakes नहों, फिर भी confusing होती है, simple नहीं होती है, लेकिन वही चीज जब मैं सुब तो यह eye center है, eye center is that hypothetical spot in the brain which consciously commands reason and guides our thinking, छोटा सा definition है, कि eye center हमारे brain में वो hypothetical spot है, अगर कोई पुछता है, hypothetical मतलब, वले वही आगर खोपड़ी तोड़ोगे, निकालोगे तो eye center में निकाल नहीं पाहूँगा कि यहाँ पर है, वो पूरे brain में dispersed है, सब जगह पर है, जैसे cells सब और वो करता क्या है, reason तरक करता है और हमको अमारे thinking को guide करता है, clear, यह है eye center, अगर एक sentence में कुछ eye center क्या है, eye center मतलब सही सही जानकारी और वहाँ से निकले हुए decision, ठीक है, अब e center, e center is evocative of emotion, evocative मतलब पैदा करने वाला, जगाने वाला, the focus or the point to which an emotion keeps all attention revided, यह हमारे brain में वो जगह है, जहां पर हमारा सारा attention खीच के लाया जाता है, अपने आप ही ले आता है, the ability or propensity of emotions to corner or divert attention to themselves, e center वो center है, जिसके अंदर है ability, खीचने की या हटाने की, हमारा concentration किसी भी emotion से, या किसी भी emotion के नजदीक या दूर, वो ही बोल रहा है, ability to corner, एक जगए कठा करना, या divert, कि आप पढ़ाई कर रहे हैं, boring page आ गया, तो आपका दिमाग divert हो जाएगा, वो कौन करता है, e center करता है, और उसी में अचानक कहीं से कोई interesting चीज़ आ गया, तो आपका mind corner हो जाएगा, that is e center, it is that hypothetical spot in the brain, यह भी hypothetical है, अगर आप खो जाएगे, तो एक जगह नहीं मिलेगा, बहुत जगहों पर मिलेगा, brain, which arouses all spontaneous feelings, सारे spontaneous feelings आते हैं इसमें, अचानक से आपको पता भी नी चलेगा, बेरे अदर यह feeling थी, अचानक से मुस्कराना शुरू कर देंगे, क्या हुआ, कुछ नहीं, बहुत खुछ नहीं है, आजम, यह कहां से आता है, e center से, spontaneous and even unnoticed, semi-conscious reactions of our feelings, और बहुत से तो हवारे ऐसे reactions होते हैं, emotional, जो हमको भी नहीं पता होते हैं, हमारे अंदर हैं, यह से, आप बात करते करते हैं, अगर इस तरफ देख रहे हैं, तो उसका अलग emotion होता है, अगर आप इस तरफ देख रहे हैं, उसका अलग emotion होता है, एक का मतल है, आप जूट बोल रहे हैं, एक का मतलब है तो सच बोल रहे हैं, सच में, अगर मैं बात करते करते, ऐसे आँख रहा रहा हूं, और आप मार नहीं रहा हूं, twitching हो रही ही खाली, तो हमको पता ही नहीं है, लेकिन वो unconscious emotional reaction है, यह हम लोग बार बार, उंगली दबा रहे हैं, यह तो दिखते हैं, जो बहुत से ऐसे हैं, जो दिखते ही नहीं है, आप बैठे हैं, लेट से आपका examination है, और examination के दिन में आपको पेट पी दर्द हो रहा है, वो पेट में दर्द क्यों हो रहा है, बिकाज आप डरे हैं, और वो डर अगर आपने control कर रखा है, तो वो physical body के गुज गया है, और hyper acidity हो गई है, तो बहुत से intelligent बच्चे, जैसे बच्ची आपके school में थी, वो 5 दिन सो ही नहीं, बहुत intelligent बच्ची पढ़ती थी, बहुती रात रात में गताब खोलके पढ़ती हूँ, then she went into a psychotic episode, feminist को injection लगाया है, सुलानी के लिए, तो बहुत से ऐसे reactions है emotion के, जो दिखते ही नहीं हमको, वो भी e-center के होते हैं, the domain of various emotions and passions including irrational belief, तो यह हमारे passions, passion, passion समझने, भाई, मारे प्रेम, महबबत, irrational beliefs, भाया, बिली रास्ता काट जाए, एक बार एक नास्तिक था, नास्तिक समझते हैं, भगवान में विश्वास नहीं करने वाला, तो जब भी मंदिर जाता था तो चपल पुल उतार देता था, तो गुरु जीन बुचे, क्यों ही या, तुम भगवान को विश्वास करते नहीं हो, तो चपल क्यों उतार देते ह विश्वास नहीं करते है लेकिन रिस्क लेने से क्या फायदा है यार तो ये irrational beliefs है हम सनिवार को बाल नहीं कटवाएंगे ब्रेश्पतवार को केला नहीं खाएंगे और उस दिन होता है शुक्रवार को तो संतोशी माता नाज जाती है अगर नीमू आप चाट ले तो देखा है फिल्म आपने संतोशी माता पिचर वनी थी उसमें शुक्रवार को जो पुजारी हैं जो भक्त हैं उनों नहीं किसी और गुंडे ने गलती से इसके प्रसाद में नीमू डाल दिया तो इनी का पूरा पुजा भंग हो गया और तुर्गा मया नहीं संतोशी माता सोच नाम है संतोशी माता और हो गई क्रोधी माता यह इर्रैशनल बिलीफ्स इर्रैशनल उतर्स का कोई तर्क नहीं है आप उनसे पुछें क्यूं अरे छोड़िये कोई बात नहीं गणेश जी की फोटो यहां मत लगाईए इदम वहां लगाईए सीधे दरवाजा खुलते ही दिखना चाहिए जबकि वहां कौन बैठे है हमारे हनुमान जी बैठे है मैंने का हनुमान जी क्या बंदर है इसलिए हटा दे रोगणे जी हाती है है तो दोनों जानवर भाईया जानवर बलते हैं नहीं कहते हैं वास्तू के हिसाब से वास्तू कौन वास्तू पता नहीं जिससे को आप जानते ने जिससे का कोई logic नहीं दे सकते उसको बोलते हैं irrational belief और जिसको logic दे सकते हैं उसको क्या बोलते है rational belief हमारे सारे attachments हमारे सारे avergence attachment मतलब जो पसंद है avergence मतलब जो ना पसंदी है all forms of diverse and even contradictory feelings contradictory मतलब हमारे मन में मैं इसको पसंद तो करता हूँ लेकिन ये बहुत खराब लड़का है एक ही सेंटेंस में पसंद भी कर लिया और खराब भी बोल दिया ये चीज़ें तो यार शकल तो अच्छी है लेकिन तुम पढ़ते वढ़ते रही हूँ तो दोनों दो अलग अलग opposite feelings जब एक वी मार्ट में कहे एक नया पैंट लिया क्यों बस हमारे विम्स विम्स मतलब नखरे इस बोईज ये नखरे थाइप के and even sorry tendencies subconscious inclination भंडी की सबजे पसंद नहीं पसंद नहीं तो ये सब चीज़े इसेंटर की चीज़े है all decisions not carefully debated हमारे वो सारे decisions जो हमने carefully debate नहीं किया होते हैं debate मतलब बाचीत discussion करना आप उसको pros and cons नहीं चेक करते हैं debate में ही होता है एक party उसके against बोलती है और एक party उसके for बोलती है तो ब्लता है जब आपने दमाग में debate नहीं किया होता है कि ये चीज़ मुझे करना है कि नहीं करना है इसका long term असर क्या होगा अगर मैं सरके यहां जाता हूँ तो क्या फाइदा नहीं जाता हूँ तो क्या फाइदा हूँ तो क्या फाइदा हूँ अगर मान लो 10 दिन तर जाता हूँ तो क्या फाइदा हो सकता है all on the spur of the moment decisions spur of the moment मतलब आप यहां से गए वीमार्ट वीमार्ट में आपका दोस्स मिल गया उसकी बाइक में पिट्टोल भरी हुई है तो चलो यार चलते हैं कहां कौन सी नदी है शाड़ दरगा चलो चलो शिवा में चल जलो क्यों अच्छा है यार यह spur of the moment इस जो बच्चे आपके हाँ suspend हुए थे OL वाले उनको पूछा बने तुमने कुछ प्लान किया ता बस नहीं सर हम प्लान फ्लान नहीं करते हैं जिंदगी में जो मन में आया है वो कर देते हैं बस इसको बोलते है spur of the moment decisions spur मतलब तुरंत हम ऐसे करते हैं decisions सोचते समझते नहीं है कौन से picture थे ही हो मुलता है मैं जब एक बार decision ले लेता हूँ मैं अपनी खुद की नहीं सुनता हूँ wanted picture में यह e-central आदमी यह eye-central आदमी नहीं है तुम खुदी को रोक नहीं पा रहे हो तुम क्या समझदार हो later decisions later regretted और जो बाद में आप regret करेंगे and one knew that in all probability they would be later regretted और हम जानते थे कि बाद में regret करेंगे इसके chances है लेकिन फिर भी सुचते हैं चलो बाद की बाद में देखी जाएगी यार अभी तो मजा कर लो all general unexplained and even unexplainable likes and dislikes हमारी सारी likes और सारी dislikes e-center की होती है this center governs all which in yoga falls under the heading of rajas rajas gun represents e-center activity activity begun or continued on initiative of one or more emotions e-center देखा जाए तो अगर आप एक sentence में पूचे क्या है वो activity है जो हमारे emotions से पैदा होगी आप इस पर क्लिक कर रहे है ठक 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 जो रुके आप यह i-center नहीं है e-center है जो भी activity हमारे emotions से निगल के आता है the center as we call it in Sanskrit is known as e-kaiyan उसको क्या बलते हैं संस्क्रित में e-kaiyan the focus उसका मतलब होता है focus emotions tend to focus all attention to themselves emotion बने ही ऐसे कि वो अपना focus इस पर डाल देते हैं जब मैंने पहली बार e-center के बारे में पढ़ा तब मुझे एक गुथी solve हुई बच्पन की गुथी थी जो बहुत से लोगों से मैंने पुछा था सब ऐसे टाल जाते थे रामायन में विश्वा मित्र थे और 14 साल की उमर में राम को और लक्ष्वन को दश्वत से मांग के लेकर चले गए थे बोल रहे थे कि हम अपने साथ ले जाएंगे इनको शादी से पहले बच्चे थे उस समय तो बोल रहे थे क्यूं इन्होंने का हम को यग्य कर रहे हैं और उस यग्य को करते समय राक्षवगर आ जाते हैं तो उनको मारने के लिए हमारे यग्य की रक्षा करने के लिए राम और लक्ष्वन चाहिए मुझे ये समझ में नहीं आया है और उसमें ये भी है कि एक बार इनको हम train कर देंगे तो सारे अश्त्र बड़े-बड़े महास्त्र और ब्रह्मास्त्र हो गए रहा है सब हम इनको अच्छा को देंगे मुझे लगा जब इनके पास एकने बड़े-बड़े अस्त्र है तो मार देना चाहिए यह टाक्षास को खोदी तो यह क्यों ले गए इनको सब लोग अपना अरे इसकी चिंदा मन करो तो पढ़ाई करो पढ़ाई लेकिन जब मैंने इसको पढ़ा तब समझ में आ रहा है कि वो जो यग्य कर रहे थे उसमें उनकी necessity थी कि उनका emotions नहीं आना चाहिए they must be doing some kind of meditation और meditation disturb हो जाएगा अगर आपका emotions आ जाएगा नहीं होता में निकाह आ जाती है दिहान करते करते तो इसमें आपको तो यह राम और लक्षमन को क्यों लेकर गए है क्योंकि राक्षासों को मारने के लिए किसी से भी लड़ाई करने के लिए थोड़ा सा गुस्सा च शायद इसी लेकर गए होंगे कि वो emotions को trigger नहीं करना चाहते होंगे या emotional यग्ये कर रहे होंगे कोई वो ऐसा हवन वाला यग्ये नहीं रहा हो गई यह तो हो गया E-Center ठीक है अब S-Center S-Center is equal to sensual vitality for short sensual city S-Center is that spot in the brain which commands reflex यह आपको biology में बहुत बार पढ़ने में आएगा जब आप थोड़ा आगे बढ़ेंगे reflex क्या है और एक photo है बड़ा खतरनाक सा biology मुझे आज तक कभी समझ में नहीं आया था इसलेकर कि लोगों ने बताये नहीं से reflex होता क्या है उसमें आपका जो यह brain से नीचे जाता है spinal cord में तो एक photo आती है ऐसे goal goal तो 8 की shape की photo होती है तो उसमें neuron यहां से आएगा यहां से घु कुछ बोलते हैं इस पूरी कहानी का मतलब यह है कि ऐसे activities जिसके उपर आपका कोई control नहीं है reflex मतलब ऐसे activity जिस पर आपका कोई control नहीं है for example control है पका चलिए ठीक है गुदगुदी एक तरह का reflex है या जैसे हम लोगों के पास doctors लोग चेक करते हैं knee reflex घुटने उपर हाथ थोड़ा मारेंगे हम तो घुटना थोड़ा सा उपर जाता है अपने आप यह उपर जाता है या जब patient बहुत serious होता है कोमा में होता है तो हम यह चेक करना चाहते हैं कि कोमा में कितने गहराई से गया है तो एक होता है pupillary dilatation reflex तो आख खोलते हैं torch लगाते हैं तो जो आखों के अंदर पुतलिये होती है torch लगाने पर अगर सिकुड जाती है इसका मतलब patient अभी भी उमीद है वापस आ जाएगा और अगर आपने torch दिखाय और dilatated है pupil इसका मतलब पेशिंट बहुत नजदीक नहीं और ये चीज़ पेशिंट जान मुझके नहीं करता है वो तो कोमा में है तो reflex मतलब होता है जो चीज़ आप जान मुझके नहीं करते हैं तो ये जो जान मुझके नहीं करते हैं ये हमारा कौन सा center करवाता है S centers reflex movements subconscious impulsive acts also called motor movement or reaction इसमें हमारे motor movements body की जित्रे भी movements है motor मतलब movements arising from concealed memory of man's evolutionary past आदमी की evolutionary past क्या है आदमी 5000 या 15000 या 50,000 साल पहले क्या था ये तो हम जो जानवर हमारे body के अंदर है वहां से निकली हुई activity वो है S center atavistic perversities atavistic मतलब जानवरी ये perversities perversities मतलब आप जो चीज नॉर्मली करना चाहिए इसको abnormal तरीके से करते हैं for example biology में या सभी जानवरों में male और female में relationship होता है लेकिन हमारे हाँ खली human being में और शायद एक एक और जानवर में कहते है camel में homosexuality भी आ गया है कि male और male में sex करते हैं तो it is a perversity क्या है ये perversity और reflex condition from them या उन में से निकली हुई reflexes जैसे हमारे हाँ forensic medicine में धेर सारे बिमारिया है sex related बहुत से ऐसे criminals हैं जो dead body के साथ sex करना पसंद करते हैं इसको बोलते हैं एक होता है इसमें अपने आपको पीटना पसंद करता है आदम तो ये perversities है कि normal से हटके reflex बन गया उसको इस region favors decisions made not only against one's better judgment but also against one's own natural likes and dislikes ये center खाली आपका judgment मतलब eye center के खिलाफ काम नहीं करता है ये आपके likes और dislikes के खिलाफ भी काम करता है आप पसंद नहीं करते हो film देखना फिर भी बहुत बार आप देखोगे smoking आप अगर करते हो और आपको गले में खासी हो रही है उससे फिर भी आप एक बार आदत पड़ गई तो आप करते रहोगे करते रहोगे उससे harm हो रहा है उससे तवित खराब हो रही खासी हो रही फिर भी करते है so it is something which works against not only your eye center judgment अपका judgment कहता है दिमाग कहता है के नहीं गलत है और आप उसको पसंद में नहीं करते है फिर भी करते है जैसे एकर मैं मदमाश बच्चों के लिए देखता हो जब मुझे दया आती है विकॉज ये बच्चे जान मुझके नहीं करते है ये नहीं करना चाहते हैं फिर भी कर देते हैं मदमाश यहां कौन करना चाहता है वो तो स्टार्ट तो हुआ था खली बैग में से पन निकालने से और पहुँच गई कहां कुर्सी उसके सर पे पीट दी और जब टीचर बोलते हैं आइंदा से नहीं करोगे न उस बिचारे को पता नहीं आइंदा आइंदा का कल का क्या वरोजा है यार कल है सिंटर फिर हावी हो जाएगा अब एक सांप से पुछो कि दुबारा फन नहीं मारोगे न सांप को क्या पता सांप को तो जरा साप छू दो करके फन निकाल लेगा वो रिफ्लेक्स है उसका वो सोचा समझा conscious response नहीं है ठीक है सर कल से stool कल से stool नहीं तोड़ूंगा सर और दिमाब में क्या सोच रहा है exactly table थोड़ूंगा मुलता है decisions as if forced upon one ये decisions ऐसे हैं जैसे सर मुझे मैं करना ने चाहा था मेरोपर किसे ने force कर दिया I was driven to it मुझे धक्का लेकर देकर पहुचा दिया गया drives born out of insatiable thirst कुछ ऐसी प्यास है हमारे body में जो पूरी नहीं होती जैसे drugs sex addiction इन में से जो प्यास निकली हुई है उसको हम बोलते हैं s center की demand all uncontrollable urge सारी ऐसी urge desire जोसको हम control नहीं कर पाते as if some strange force thrusted its decision on one using him merely as instrument of craving ऐसा लगता है जिसे हमारे पर कोई भूत चड़ गया और उसने हमको करवा दिया this center governs all which in yoga और vedanta falls under the heading of tamas इसको vedanta में योग में क्या बोलते हैं इस center को tamas रजस तमस और सत्व तो tamas तमस का exact मतलब क्या होता है darkness या dullness of wit stupidity और absence of intelligence energy है लेकिन intelligence से free energy जैसे एक गाड़ी अब चालो करके छोड़ दीजे रोड़ एक बड़े से मैदान में छोड़ दीजे गाड़ी और उस पर कोई पत्थर रग दी जाए accelerator पर तो चलती जाए अब वो पत्थर इदर गिरेगा imbalance होगा तो यहां वहां गुमेगा तो चल रही है गाड़ी लेकिन यहां वहां चल रही है लेकिन उसी में अगर driver बैठा है तो गाड़ी rhythm से चले गई तो ऐसे ही एस center का मतलब है energy but without intelligence clear in Sanskrit the word sat means being satya जो होता है उसका मतलब होता है जीव या तो being yet also vitality as characteristic of being लेकिन उस being के अंदर उस satya के अंदर में energy भी होती vitality as a potential energy of being vitality as asleep or hidden in every being thus in every being human being there is untold reservoir of vitality vital energy untapped and center depicts vitality divorced from reason and avoid of feeling तो हर जीव में हर समझदार बंदे में कुछ energy होती है लेकिन एस center का pure center का मतलब होता है उस जीव में energy है उस center में energy है बुद्धी नहीं है ठीक अब last है M center इन चारों में से M center means mobility of muscular and assorted movement for the mobile execution of decisions for short mobility मतलब आपके muscles और आपके thoughts और आपके feelings इन सब का movement कराना जब आपका I, E और S center ने अपने दिमाग में एक दूसरे से बात कर ली और उसके बाद decision किया कि ये होना है तो decision को पूरा करने वाला कौन कराता है M center तो M center means that spot in the brain which combines aforementioned thoughts, feelings and reflex तो M center करता क्या है? combined करता है thoughts को, feelings को और reflex को तो combine करके, mixture करके उसके बाद आपसे एक decision दिलवाएगा it is like a mathematician it counts and reads the varying intensity in the first three centers either totaling up the sum of rotating units of vibrations in the intensities if they all be positive, one kind बोलता है ये बड़े खास तरीके से add करता है कि अगर I, E और S में एक ही तरह का vibration है let's say plus 1, plus 2, plus 4 तो इस सबको total कर देगा कितना होना देगा? plus 1, plus 2, plus 4 कितना हो गया? plus 7 अगर minus 1, minus 2, minus 6 तो minus 7 हो जाएगा तो एक ही तरह का होगा तो minus कर देगा it favors the side having the highest score of the vibration भी it plus or minus it always favors the winning side and that too in the most unique way लेकिन अगर ये दोनों different है i center plus में है e center और s center minus में है तब ये कैसे add करता है? तब normal mathematicals के rule apply नहीं करते है कि ये minus है और ये plus है तो minus कर दिया ऐसा नहीं apply होता है ये क्या करता है? it transforms the vibration of losing side into those of majority holder कि i center 2 है plus 2 e center minus 4 s center minus 8 तो जो एक जैसे है उनको तो add कर दिया उसने minus 4 minus 8 कितना हो गया? minus 12 और ये plus 2 तो पहले ये plus 2 को change करेगा in the favor of vote बदलवाएगा या तो उनको vote दे दे तो plus 2 जो i center है उसका क्या हो जाएगा? minus 2 और उसके बाद सबको add करेगा and then adds them all total it also has a kind of casting vote और अगर tie हो जाता है तो ये vote भी देता है but that is always in the positive side m center in Sanskrit is known as manas minus और in Latin means mens mens जो हमारा नाम पढ़ा है वो इसे लिए पढ़ा है क्योंकि हम m center है movement center है m center carries out inter departmental memos अलग लग department का memo यहां से उठा कर वहां ले जाना है उठा कर वहां of and in the mind it signifies mobility as cardinal characteristic of mental operation इसका main function क्या है movement या mobility इसको m center बोलते है ठीक है? 34 minutes और और कर ले अब जो मैं बताने वाला हूँ यह जब मैंने पढ़ना शुक्त यहां तक जब मैंने पढ़ा जनोगा मुझे अच्छा लगा ठीक है मुझे लगा कि इसके शब्द बड़े चेहे हैं बहुत detail बुक है लेकिन जब आगे जब मैंने पढ़ा तब मुझे समझ में आया आशिष भाई तुम्हारी नईया पार हो जाएगी कि उसमें मैं बहुत अच्छा स्टुन्ट नहीं था कमजोर था पढ़ने में ठीक ठाक था धक्का मार मार के पापामी ने पढ़ा दिया था आगी क्या बताता है अब इससे पहले कि हम आपको और हाय सेक्शन के बारे में बताएं और क्रिटिकल स्टेज क्रिटिकल स्टेज क्या है वो क्या होता है जब आप नोमैंस लैंड क्रॉस करेंगे जब उस पार पहुँचेंगे जब आपको सेक्शन 2, B, 3 और 4 का थोड़ा से experience मिलना शुरू हो जाएगा और मैंने कहा था इसको हम लोग confuse नहीं करेंगे enlightenment से हम लोग जब CCSF पहुँचेंगे तो गौतम बुद्धा नारा की तरह जादू नहीं कर पाएंगे लेकिन हमारा अंदर का experience बहुत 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 जाएगा चीज़ें अचानक आपको समझ मैना शुरू हो जाएगे कि मेरे आसपास जो problem थी क्यों थी solve कैसे करें क्या चीज like dislike खाली like dislike तो अभी मालू पड़ता है लेकिन उस समय आपको अपने problems के solution अपने आप दिखना शुरू हो जाते हैं और आप उनको कर सकते हैं जो confusion आज है वो समय नहीं होती तो बोलता है अगर CCS पर पहुचना है और practical exercises हम आपको बताएं कि आपको क्या क्या करना चाहिए but no practical measures are of any use unless we come to terms with the cardinal problem of the spiritual life or for that matter any kind of serious or purposeful living तक कोई भी तरह की purposeful living कुछ करना चाहते हैं आप लाइप में वो काम में नहीं आएगी जब तक आप एक बड़ी सी cardinal problem life की उसको आप आपना सामना नहीं करेंगे cardinal problem मतलब main problem cardiac मतलब heart ऐसी आपकी life की सबसे main problem what is that problem how to keep our interest in and enthusiasm for the quest in spite of countless difficulties and reverses countless difficulties धेर सारी मुश्किले और reverses मतलब आप थोड़ी कोशिश करेंगे आगे बढ़ जाएंगे फिर वापस ले आएंगे तुम बिलकुल नहीं सुदर होगे तुम दस बार बोलते हो बिलकुल नहीं सुदर होगे टीचर जब भी बोलता है तो लगता है इतनी मेनत करके क्या फाइदा जूट बोल करके इस अच्छा तो जूटी बोल देता थे दो दिन साच बोला कुछ फाइदा नहीं हुआ इसको बोलते है reverse तो countless difficulties और reverse के बावजूद हम अपना interest अपने mission पर या अपने goal पर या अपनी खोज पर कैसे कायम रखे moreover let's not forget that there are several trials trial मतलब एक तो होता है कोशिश एक और courtroom में trial होता है क्या बोलते हैं उसको हिंदी में जो court में trial होता है case चलता है जो उसके उपर trial खिचाई होती तरह से तुम्हारे बारे में जो मुश्किल है आपको trial को क्या बोलते हैं मुझे याद नहीं आ रहा है देर सारी जो trials आपके साथ होती है life में मुश्किल होती है come in the form of that monotonous routine of everyday life the aptly called gruer altag German word है gruer altag क्या है ये क्या है monotonous daily life monotonous मतलब mono मतलब one buy मतलब two try मतलब three monotonous मतलब एक ही तरह की रोज की जिन्दगी रोज सुबह उठो आज कल थोड़ा ठीक है चुट्टियां है लेकिन जैसे ही 15 तारीक हाएगी 16 तारीक में वही सफेद रंग का शर्ट वही उपर टूट वही बटन वही टाई वही नास्ता वही बैग विच ड्रेंस अवे आवर स्ट्रेंथ और एंथूजियाजम यही monotonous daily life क्या करता है ड्रें कर देता है हमारी energy को फॉर क्योंकि the bulk of our earthly existence is except in very unusual cases made up of trifling events and incidents जो हम धर्दी पे रहते हैं 50 साल, 60 साल इसमें से maximum amount of time हमारा जो खर्च होता है bulk of earthly existence कहा जाता है रोज मररा की नहाने में, धोने में, पॉटी करने में चाय पीने में, खाना खाने में जो ज़्यादा तर time जाता है हो कहां जाता है, kisses में जाता है monotonous, trifles trifles मतलब छोटी बोटी problems नहीं trifles मतलब problem नहीं trial मतलब problem trifles मतलब छोटी छोटी boring चीज़े कोई भी चीज़ सीखने में पता है दिक्कत क्यों होती है क्योंकि boring चीज़ को बार-बार करना पड़ता है पहली बार जब देख लेंगे आप लेट से मैं आपको बोलता हूँ English picture देखेंगे तो आपको इंग्लिश सुधर जाएगी तो आपको दिदिया मेरे एक बड़ी अच्छे सी English की movie आपने उसमे सब मज़दार scenes खतम कर दिये एक बार देख लिया दो बार देख लिया अब आप चोटे बच्चे की तरह है मुझे पता है बड़े बापा इसके बाद एक गुंडा उसको उठा ले जाएगा आउ आर यू ये ट्रिफल है मतलब छोटी सी boring चीज अब भया का काम बड़ा ट्रिफल वाला काम है आप पूछ रहते हैं खान एकैडमी के वीडियोज आप डाउनलोड कर रहे हैं धेर सारे ये करीब पाँच आठ हजार वीडियोज है राउनलोड करता पर उसको सीडी में बनाना और एक सीडी नहीं बनाना है हम लोग को करीब एक लाख सीडी बनाने तो ये बनेगा कम से कम दो साल में तीन साल में ये ट्रिफल है कपड़े धोते हैं आप लोग नहीं धोते न इसलिए आप एक ट्रिफल से बच गए ब्रश करते हैं खुदी करना पड़ता है डाहाना खुदी करना पड़ता है बरतन माजा है कभी तो ये देर सारे trifles है इसलिए आपके मम्मी लोगो को घर बड़ा अच्छा लगता है घुमना बड़ा अच्छा लगता है आप लोगो लगता है बाहर घुम के ये मम्मी क्या लखेम पूर में घुमने को रखा है लेकि मम्मी से पूछे बचारी को दिन बड़ जब बड़तन माजती है तो सुबह एक चकर शाम को मार आएंगे मार्केट की उनके लिए वो भी बड़ा मज़िदार चीज है क्यों? क्योंकि वो घर में बहुत ज़्यादा boring boring trifles को जीती है मुलता है even Hollywood heroes and prime ministers spend most considerable portion of the day dressing, undressing, brushing teeth drinking out of glass and doing other less mentionable course बड़े-बड़े hero है, actors है, prime ministers है वो लोग भी रोज उनका maximum time कहां खर्च होता है brush करने में, ना आने में, दोने में कपड़ा पहनने में, etc, etc great meaning extra-ordinary events occur but rarely in the life of an average person, हम जैसे जो average लोग है हमारी life ऐसी नहीं है जिसमें कमाल की चीज़े हो इसलिए हम कमाल की चीज़े वाले फिल्में देखते है Indiana Jones देखिए आपने Indiana Jones गबर सिंग की स्टोई दो देखिए होगी धर्मिंदर रवियू, जेल में से भागते है और जाकर गबर सिंग को पकड़ते है देखा है और दोनों उदर दारूपी के चड़ा रहता है उपर ये इक्स्ट्रा ओडिनरी चीज़े है हमारे लाइप में नहीं होती है इसलिए हम देखते हैं उनको कोई बहुत महान चीज़ आ रही है तो उसके लिए तो आप अपना एंथूजियाजम रोकी नहीं सकते आपने दखा चालो कि अपल का लेप्टप लाए दे रहे पपा देखो तो पता है अपल में खास चीज़ा है सीडी कैसे पड़ती है कुच कमाल है ने यार हमारा मूँ भी ऐसी कर लेता है मूँ में डालों खाना खच करके नीच चलाता है उसमें कमाल नहीं है अपल में कमाल है लेकिन तो आप कोई ग्रेट चीज़ है उसके लिए तो आप अपना एमोशन रोकी नहीं सकते बट अपोट मेंटिनिंग सच एंथूजियाजम in the mid of daily grinds of routine daily की जो grind है पुराने जमाने में चक्की piecing and piecing या तो घरों में चक्की होता था आप लोगों को पता रही होगा न मेरे गाओं के घरों में चक्की है उसमें औरतें आटा खुदी पीसती थी और दो दो घंटे तक पीसती रहती थी तो बोलता है इस तरह की grind daily grind की जो life की grinding है उसमें आप enthusiasm कैसे रखेंगे दिखो गाओं की ओड़तों ने गाने बना रखे थे कि चलाते समय गाना गाएंगे उस grind को अपने आपको enjoy करने के लिए the acid test सबसे बड़ा जो test है आप लोग जो father को बोलते हैं बहुत से लोग बोलते हैं but his life is the most one of the most boring life हमारी family है हमारी wife है, हम खुश है, हम भाहर गुमने चले जाते हैं वो भी गुमने जाते हैं लेकिन he doesn't have a family family is a constant source of entertainment हफते में कम से कम 3 दिन लड़ाई होती है दो दिन मौज होती है और धेर सारा खर्चा होता है फिर रोते हैं आप और यहाँ पर father तीन जार बच्चों के लिए बोलते हैं मैं तुम्हारे ले जी रहा हूँ, मैं तुम्हारे ले जी रहा हूँ मुलता है कि अपने दिमाग को स्टेबल रटना धेर सारी परिशाईयों के समय है इसके लिए बहुत रेजलूशन की जरूरत है बहुत हिम्मत की जरूरत है जो सब के अंदर नहीं है कल एक भहिया है एक सर्जन है बहुत ही अच्छे खासे पैसे वाले हैं और उनकी अपनी 15-20 एंप्लोईज की एक कंपनी है उनको मानुपड़ा कि उनके बेटे को एक स्क्यान कराया है मैंने अपने हां सेंटर में कुछ थोड़ी मूरी फाइंडिंग आ गई वो डॉक्टर भा आई यह है कि आप अपना दिमाग एक भी पोज शांत नहीं रख पाते जब परिशानी आती है इसके लिए बहुत कम लोग हिम्मती होते हैं अपने आपको बैलेंस रख पाना and yet और फिर भी the viability of spiritual life or purposeful life is tested in the field of ordinary activities viability मतलब यसे बहुत से पौधे होते हैं जो रिगिस्तान के होते हैं वो यहाँ नहीं पलेंगे यहाँ के पौधे आप रिगिस्तान में ले जाओ तो नहीं चलेंगे यह try built है try की बहुत सहर से पौधे हैं जो हाँ यह कहाँ चेक होता है रोज की ordinary activity वे अगर आप यह boring activity नहीं कर सकते हैं यहाँ पर खाली आप यही maintain कर लें मेरे साथ भहिया जो काम करते थे आप लोग नहीं जानते शायद उनको एक भहिया थे उनका नाम था उनका नाम है अनरेंद्र तो बोलता है भहिया मैं आपके साथ काम करना चाहता है मैंने का बेटा एक ही काम कर तो साल भर तक पहले तो मेरे साथ नोकरी कर ले मुझे guarantee है कि तीन-चार मेने में तो छोड़ देगा नहीं भहिया हम जिन्दिगी पर नहीं छोड़ेंगे तो खैर तीन मेने नहीं 6 मेने ल जैसे for instance the patience or lack of it कि आपके अंदर कितना patience है या patience नहीं है when you are waiting for a bus या हम यहाँ पर add कर देते हैं आप डॉक्टर के पास गये हैं अपने आपको दिखाने बहुत से patient होते हैं अरे रामरे जहान बचाओ जहान बचाओ और हुआ क्या है छोटी सी पत्री है कहीं पर और injection लग च patient होते हैं उतको cancer होता है लेकिन वो पिचारे पढ़े जाते हैं एक तो औरत आई थी उसने अपने जहांच-वाच कराया तो डॉक्टर ने देखा उसको heart में बड़ा सा hole था तो उसने बताया रॉक्ट साब बहुत जिंदगी जी लिया ठीक है बढ़ापा है शांती से मर जा अगर patient रहेंगे तो बोलेंगे ठीक है फिच है मैंने एक बाद exam होगा Without enthusiasm, even the spiritual quest will appear tiresome अगर आपके अंदर में enthusiasm नहीं है यह Khan Academy यही कर रहा है आपके अंदर enthusiasm डाल रहा है कि पचास किल हो गया तो एक batch मिल गया यह batch क्या है enthusiasm डालने का एक बहाना But how to keep the fire of enthusiasm burning in the face of idiotic trifles लेकिन रोज की idiotic boring trifles में अपनी fire को enthusiasm की energy की fire को कैसे बचा के रखे वो हम लोग कल पढ़ेंगे ठीक है Thank you so much